Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और React js की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं post method with API की। देखो, लास्ट की दो तीन वीडियोस के अंदर हमने सीखा है एपीआई क्या होती है, गेट मेथड क्या होता है और एक यूजर्स की लिस्ट कैसे लेके आ सकते हैं एपीआई से और उसको कैसे हम रिएक्ट के अंदर दिखा सकते हैं, और आ, उसके बाद में पोस्टमैन कैसे यूज़ करते हैं मैंने आपको यही बताया। लास्ट की दो तीन वीडियोस देख लेना, अगर आपने वो नहीं देखे तो आपको आइडिया पता चल जाएगा, राइट। और अगर आपको आइडिया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले इस वीडियो के पॉइंट्स की बात कर लेते हैं, बाद में बात करेंगे कि हम अचीव क्या करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। post method क्या होता है, क्यों यूज़ करते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। एक फॉर्म बनाएंगे, एच टी एम एल फॉर्म रहेगा जिसमें दो तीन हमारी फील्ड रहेंगी। जो उस फॉर्म में डाटा होगा उसको हम सबमिट करेंगे एपीआई को, और बाद में वो डाटा होगा हमारे पास एपीआई में स्टोर हो जाएगा और हम उसको चेक भी करेंगे, टेस्ट करेंगे कि क्या वो सही से स्टोर हो गया है या नहीं हुआ है, और अब जो एपीआई नया रिजल्ट दे रही है वो क्या दे रही है, राइट। और Interview Question जो मैंने लास्ट वीडियो में पूछा था उसका आंसर, और एक नया क्वेश्चन भी मैं आपसे पूछूंगा। सो, देखो, लास्ट वीडियो के अंदर जो हमारी आ, ये वाली एपीआई थी, इससे हमने लिस्ट दिखाई थी, इसके अंदर चार पांच यूज़र थे, ठीक है। इसके अंदर हम दो चार यूज़र और ऐड करेंगे, फॉर्म की हेल्प से जो फॉर्म होगा उसमें डाटा फिल करेंगे और सबमिट करेंगे, तो नया डाटा हमारा यहाँ पे ऐड हो जाएगा, राइट। पहले मैं आपको पोस्टमैन से भी करके दिखाऊंगा कि पोस्टमैन पे किस तरीके से हो रहा है, आपको पता चल जाएगा कि हमें क्या क्या चीज़ें सेंड करनी रहेंगी, राइट। सो ऑल राइट, बात करेंगे post method क्यों यूज़ करते हैं। पोस्ट, देखो, जब हम एपीआई बनाते हैं तो हमारे पास अलग अलग मेथड्स होते हैं। गेट मेथड होता है डाटा को गेट करने के लिए, पोस्ट होता है डाटा को स्टोर करने के लिए, पुट होता है अपडेट करने के लिए, पैच भी अपडेट करने के लिए यूज़ होता है। दोनों में डिफरेंस मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद डिलीट मेथड होता है डाटा को रिमूव करने के लिए, रिकॉर्ड को रिमूव करने के लिए, राइट। सो सबसे पहले हम एक फॉर्म बनाते हैं। सो ये हमारे पास ऐप डॉट जे एस है, इसके अंदर मैं एक छोटा सा फॉर्म बनाता हूँ। देखो, जब भी आप एच टी एम एल यूज़ कर रहे हो, H T M L form use कर रहे हो रिएक्ट के अंदर, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फॉर्म ही बनाओ, नॉर्मल फील्ड्स भी रख सकते हो, राइट। सो हम एक नॉर्मल फील्ड रखेंगे, फालतू का फॉर्म वॉर्म नहीं लेंगे, उससे क्या रहेगा, आपको ईजी रहेगा, राइट। ये एक आप कह सकते हो कंट्रोल्ड कंपोनेंट का एग्जाम्पल रहेगा परफेक्टली, जिसके अंदर डाटा हमारा स्टेट के थ्रू कंट्रोल होगा, राइट। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक इनपुट फील्ड डिफाइन करता हूँ, इसका मैं टाइप डिफाइन करूँगा, टाइप रहेगा इसका टेक्स्ट, राइट। और नेम आप कुछ भी रख सकते हो, लेट से इसका नाम मैं रख देता हूँ, नेम ही रख देता हूँ, राइट। और मैं यहाँ पे बी आर टैग लगा देता हूँ, राइट। और मैं एक बी आर टैग और लगाऊंगा ताकि ये बिल्कुल सही से आपको नेक्स्ट लाइन में दिखे। एक हमने आ, ले लिया है इनपुट फील्ड, दूसरा इनपुट फील्ड लिया और तीसरा भी लिया। हमें कितने इनपुट फील्ड चाहिए आप यहाँ पे देख सकते हो। देखो, एक तो नेम के लिए चाहिए, ईमेल एड्रेस के लिए और मोबाइल के लिए, राइट। आईडी अपने आप ऑटो जनरेटेड होगी। सो, मैंने तीन फील्ड यहाँ पे ले लिए हैं और चौथा मैं यहाँ पे लूँगा बटन, ताकि इसको मैं सबमिट कर पाऊँ, राइट। और यहाँ पे लिखूँगा सेव न्यू यूज़र, परफेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे हम टाइप लिख देंगे इसका बटन। ऑलराइट, तो पहले हम एक बारी नॉर्मल पोस्टमैन से देखते हैं क्या क्या चाहिए हमें डाटा को स्टोर करवाने के लिए। सबसे पहले post Method चाहिए, यहाँ से हमने post Method सेलेक्ट कर लिया। और देखो तीन चीज़ें चाहिए होती है हमें, नेम, ईमेल एड्रेस और मोबाइल। चाहो तो आप यहाँ से कॉपी भी कर सकते हो और चाहो तो आप यहाँ पे खुद से भी लिख सकते हो। पोस्ट करने के लिए हमें यूआरएल भी पता होना चाहिए, तो हमारा यही यूआरएल रहेगा। यहाँ पे मैं एक यूआरएल लगा देता हूँ। उसके बाद में हम यहाँ पे लगाएंगे बॉडी। बॉडी के अंदर आपको जाना है रो के अंदर, रो में आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जेसन, राइट, परफेक्ट। और इसके अंदर देखो आपको क्या क्या चीज़ें लेनी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था नेम चाहिए हमें, और नेम मैं ले लेता हूँ let's say Iron Man, right. उसके बाद में हम आयरन मैन का ईमेल एड्रेस ले लेते हैं, और let's say हमारे आयरन मैन का ईमेल एड्रेस है iron at the rate man dot com, right. And एक चीज़ और, हम यहाँ पे डबल कोट्स यूज़ कर सकते हैं, राइट। आपको ये सारा डाटा यहाँ से वीडियो के साथ साथ कॉपी करने की जरूरत नहीं है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सारे के सारे कोड का आपको, राइट। देन हम यहाँ पे मोबाइल ऐड करेंगे और मोबाइल के अंदर हम यहाँ पे लगा लेते हैं let's say double nine double nine, right. So ये हमारा नंबर हो गया। सो, सब कुछ ठीक है। अब मैं इसको हिट करता हूँ, जैसे मैं इसको हिट करूँगा तो मुझे एक रिजल्ट देगा, राइट। रिजल्ट इसने दिया two zero one. Two zero one का मतलब होता है कि वो क्रिएट हो गया है और आईडी उसकी फाइव बन गई है, राइट। अब मैं यहाँ पे जो मेरी एपीआई है इसको रिफ्रेश करके देखता हूँ कि क्या मेरे पास फिफ्थ रिजल्ट आ गया है। ये देखिए फिफ्थ रिजल्ट भी हमारा परफेक्टली आ गया है। सो, इस तरीके से हम जो एक हमने यहाँ पे फिफ्थ आइटम ऐड करा है, सिक्स सेवन्थ, ऐसे हम हमारे एच टी एम एल फॉर्म के साथ में ऐड करेंगे, राइट। सो, अभी के लिए हमें हमारा आउटपुट कैसा दिख रहा है, अगर मैं यहाँ पे आके देखता हूँ तो तीन फील्ड हैं। इनके चाहो तो आप यहाँ पे प्लेस होल्डर भी लगा सकते हो, बट प्लेस होल्डर लगाने की वजह से क्या होगा, कोड यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो जाएगा। मैं आपको कंफ्यूज करना नहीं चाहता ज़्यादा, तो इसलिए मैं यहाँ पे प्लेस होल्डर्स वगैरह नहीं लगा रहा, बहुत सिंपल रख रहा हूँ, राइट। और यहाँ पे हम इसको मोबाइल ऐड कर देंगे। सो, अब देखो जब हमको इन तीन प्लेस होल्डर की वैल्यू चाहिए तो हम क्या यूज़ करेंगे, स्टेट्स यूज़ करेंगे, राइट। तो यहाँ पे तीन स्टेट डिफाइन करते हैं हम। मैं यहाँ पे करता हूँ कॉन्स्ट और यहाँ पे लेता हूँ नेम, सेट नेम, और सेट नेम के अंदर यहाँ यहाँ पे यूज़ करेंगे यूज स्टेट। यूज स्टेट के अंदर बाय डिफॉल्ट वैल्यू आप चाहो तो नल ले लो, राइट। और सिमिलरली जैसा आपने ये रखा है इसी तरीके से आप कॉन्स्ट आप ईमेल ले लोगे और ईमेल के बाद में हम यहाँ पे ले लेंगे सेट ईमेल, राइट, और ये भी रहेगा हमारा यूज स्टेट। और थर्ड वन इसके अंदर हमारा कॉन्स्ट रहेगा, कॉन्स्ट के अंदर हमारा एक और ले लेते हैं मोबाइल, और यहाँ पे ले लेते हैं सेट मोबाइल, और ये भी कहाँ से निकलेगा, यूज स्टेट से, use state value, value by default zero. अब इन सब की सब वैल्यूज़ को यहाँ पे हम अटैच कर देंगे, राइट। यहाँ पे लिखता हूँ वैल्यू, और वैल्यू के अंदर हम यहाँ पे सिंपली डाल देते हैं नेम, देन हम यहाँ पे लेते हैं फिर से एक और वैल्यू और इसके अंदर डाल देते हैं हम ईमेल एड्रेस, और एट द लास्ट हम एक और वैल्यू लेते हैं, इसके अंदर डालते हैं हम मोबाइल, राइट। सो देखो अभी के लिए आप इसको एडिट करने की कोशिश करोगे तो एडिट नहीं कर पाओगे बिकॉज हमने यहाँ पे स्टेट बाइंड कर दी है, राइट। सो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इनको चेंज भी करते हैं, यहाँ पे ऑन चेंज इवेंट लगाना पड़ेगा, ऑन चेंज, ऑन चेंज के ऊपर हम यहाँ पे एक एरो फंक्शन कॉल करेंगे, एरो फंक्शन में हमने यहाँ से ई पास कर दिया और यहाँ पे हम अपडेट करेंगे सेट नेम, और सेट नेम में हम क्या अपडेट करेंगे, E dot target dot value, right. अब चेक करते हैं कि क्या हम एक जो फर्स्ट एलिमेंट है उसको अपडेट कर पा रहे हैं। मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे कुछ टाइप करने की कोशिश करता हूँ। अब टाइप कर पा रहा हूँ एक में, बट दो में स्टिल मैं टाइप नहीं कर पा रहा हूँ नीचे वालों में, राइट। सो सिमिलर तरीका हम नीचे वालों में भी ऐड करेंगे ताकि आपको कंप्लीट दिखे। तो मैं साइड में यहाँ से साइड बार हटा देता हूँ एक बार के लिए, राइट। ओके, देन हम यहाँ पे ईमेल के लिए एंड मोबाइल के लिए भी पेस्ट करेंगे और यहाँ पे हम लिख लेते हैं, um, सेट ईमेल और set mobile, set mobile, all right. तो और इसके सबमिट के ऊपर एक फंक्शन भी कॉल करना है हमें, ताकि हम जहाँ पे एपीआई कॉल करेंगे, राइट। सो यहाँ पे मैं एक फंक्शन लिखता हूँ, उस फंक्शन का लेट से नाम रहेगा सेव यूज़र, राइट। और इसके अंदर मैं अभी के लिए तीनों की तीनों स्टेट प्रिंट करवाऊंगा कि क्या मुझे मिल रहा है। कंसोल डॉट वन, सॉरी, और इसमें मैं लिख देता हूँ यहाँ पे नेम, ईमेल एंड मोबाइल, और यहाँ से मैं कोमा यूज़ कर लेता हूँ। और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ऑन क्लिक इवेंट दूंगा, ऑन क्लिक इवेंट के ऊपर हम कॉल कर लेंगे सेव यूज़र को। ग्रेट। सो अब हम सबसे पहले आते हैं और इसको रिफ्रेश कर देते हैं हम, कंप्लीटली रिफ्रेश, कि हमें क्या मिलता है यहाँ पे। सबसे पहले मैं यहाँ पे सेव करूँगा तो मुझे देखो बिल्कुल कोई वैल्यू नहीं मिली इसके सबमिट के ऊपर। अब मैं इसमें नेम लिख देता हूँ, लेट से मैंने यहाँ लिख दिया अनिल, ईमेल एड्रेस लिख दिया मैंने, और यहाँ पे मैंने मोबाइल नंबर दे दिया वन वन वन। अब मैं सबमिट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे तीनों वैल्यूज़ मिल चुकी हैं। दैट मीन्स सब कुछ सही तरीके से काम कर रहा है, हमारी वैल्यूज़ भी हमारे पास आ गई हैं। अब बात आती है कि इस एपीआई के अंदर ये डाटा को हम सेंड कैसे करेंगे, राइट। सो सेंड करने के लिए हमें यहाँ पे छोटा सा कोड लिखना पड़ेगा फेच का, जो कि एपीआई हमें एपीआई के अंदर डाटा को हम लेके जाएंगे, राइट। सो उसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे लिखता हूँ फेच, राइट। और फेच के अंदर बेसिकली सबसे पहले जाता है हमारा यूआरएल। तो यूआरएल आपको पता है कि यही हमारा यूआरएल है, राइट। जैसा कि हमने लास्ट वाली एपीआई में करा था गेट के लिए, सिमिलर तरीके से हमने इसके अंदर ये चीज़ कर दी है, राइट। बट इसके अंदर एक सेकंड पैरामीटर भी जाएगा आपकी बार। पहले हमारे पास एक ही पैरामीटर गया था, राइट, अगर आपको ध्यान हो तो इस, आ, इस बार इसके अंदर दो पैरामीटर जाएंगे, राइट। और इसके अंदर हम सबसे पहले भेजेंगे मेथड, मेथड हम भेजेंगे यहाँ पे पोस्ट, राइट। देन हम यहाँ पे भेजेंगे हेडर्स। हेडर के अंदर बेसिकली दो चीज़ें भेजेंगे हम यहाँ पे हेडर के अंदर भी, एक होगा एक्सेप्ट कि क्या ये चीज़ एक्सेप्ट करेगा, जिसके अंदर हम बताएंगे कि एप्लीकेशन डाटा को एक्सेप्ट करेगा, राइट, और जेसन डाटा को एक्सेप्ट करेगा। और इसके अंदर हम यहाँ पे डालेंगे basically application slash JSON, right. Then उसके बाद में नई चीज़ होगी कि कंटेंट टाइप हमारा क्या रहेगा। कंटेंट टाइप में कि जो हमारा रिजल्ट है वो हमें क्या मिलेगा। सो इसके अंदर लिखेंगे हम कंटेंट, सिंगल कोट्स भी यूज़ कर सकते हो, कंटेंट टाइप, और इसके अंदर हम भेजेंगे यहाँ पे एप्लीकेशन जेसन फिर से। तो मैं इसी को कॉपी कर देता हूँ। ऑल राइट, सो ये हो गया। अब इसके अंदर हमें बॉडी डिफाइन करनी है कि बॉडी के अंदर हम क्या भेजने वाले हैं। ये चीज़ें हमने डिफाइन कर दी हैं। अब यहाँ पे लिखेंगे बॉडी। बॉडी के अंदर आपका जो एक्चुअल रिजल्ट है ना वो रहने वाला है, राइट। एक्चुअल रिजल्ट मतलब ये तीनों चीज़ें, राइट। सो सबसे पहले हमको इनको भी एक ऑब्जेक्ट के अंदर डालना पड़ेगा। तो अभी के लिए मैं इसको एक बार क्लिक कमेंट करता हूँ और इन तीनों को एक ऑब्जेक्ट में डाल के दिखाता हूँ आपको। सो जस्ट सिंपली अगर आप इस तरीके से भी डाल दोगे इसको तो भी आपका ये ऑब्जेक्ट बन जाना चाहिए। लेट मी चेक. जैसे मैं इसको सबमिट करता हूँ, देखो एक ऑब्जेक्ट हमारा बन गया है। और जैसे ही एक ऑब्जेक्ट बन गया तो इसको आप एक चाहो तो वेरिएबल वगैरह में ले लो, राइट, और उसको हम यहाँ पे स्ट्रिंगिफाई भी करेंगे। सो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ लेट, और लेट के अंदर मैं यहाँ पे कर देता हूँ डेटा इस तरीके से। और हो सकता है आपको डाटा कहीं और भी यूज़ करना पड़े, चाहे तो आप इसको यहीं पे स्ट्रिंगिफाई कर लो, it's totally up to you. मैं इसको यहाँ पे स्ट्रिंगिफाई करना ठीक समझता हूँ, राइट। सो हम यहाँ पे लिखेंगे जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, आई थिंक मुझे यहाँ पे आ, इसको एज एन ऑब्जेक्ट लेने की जरूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली इसको लिख सकता हूँ जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, राइट। और तभी मैं सोच रहा था कि ये अपने आप से सजेशन में क्यों नहीं दे रहा, और इसके अंदर हम बेसिकली लिख देंगे हमारा डाटा को इस तरीके से। सो, जैसे ही हमने ये डाटा लिख दिया यहाँ पे, उसके बाद में ये हमें रिटर्न करेगा एक प्रॉमिस, तो उसको रिजोल्व करने के लिए हम यहाँ पे देन यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से, और देन के अंदर आपको यहाँ पे मिल जाएगा रिजल्ट। और सबसे पहले हम इस रिजल्ट को प्रिंट कराएंगे, बाद में एक बार ये जो डाटा रहेगा ना आपका, ये आपको जेसन फॉर्मेट में नहीं मिलेगा, स्ट्रिंग स्ट्रीम फॉर्मेट में मिलेगा, तो बाद में इसको भी रिजोल्व करेंगे, राइट। बट एक मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि हमें मिलता क्या है, इसलिए मैं यहाँ पे एक बार के लिए रिजल्ट लिख रहा हूँ। ऑल राइट, आई थिंक सब कुछ ठीक रहेगा तो ये परफेक्टली हिट हो जाएगी, कुछ प्रॉब्लम रहेगी तो हम उसको देख लेंगे बाद में। सो, मैं यहाँ पे जैसे इसको सबमिट करता हूँ, सो, यहाँ पे देखिए मुझे रिजल्ट मिल गया है। और मुझे पता कैसे चलेगा कि मेरी एपीआई हिट हो चुकी है, आप यहाँ से देख सकते हो कि आपकी परफेक्टली एपीआई हिट हो चुकी है, राइट। इसने यहाँ पे दो बार हिट करी है, जो आपको पहली बार दिखेगी यहाँ से, वो आपको यहाँ से देख सकते हो एक ऑप्शनल रिजल्ट जाता है यहाँ से, ठीक है। तो ये प्री फ्लाइट रिक्वेस्ट होती है, चेक करती है कि सर्वर अवेलेबल है भी या नहीं है। और जो सेकंड वाली रिक्वेस्ट होगी ये हमारी 201, इसका स्टेटस कोड रहेगा, मेथड इसके अंदर पोस्ट चला गया, डाटा आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने क्या रिक्वेस्ट के अंदर भेजा है और रिजल्ट के अंदर हमें क्या मिल गया। इसका मतलब है कि सिक्स आईडी वो हो गई है सही से जनरेट। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे सिक्स आईडी भी मेरी जनरेट हो गई है, राइट। सिमिलरली अगर आप लेट से आप एक और डाटा को यहाँ पे सबमिट करना चाहते हो और उसके साथ में एक रिजल्ट भी अगर आपको यहाँ पे प्रिंट करवाने की रिजल्ट क्या रहा है तो भी आप करवा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। रिजल्ट डॉट जेसन और इसको आप फिर से यूज़ करोगे यहाँ पे, सॉरी अगेन सॉरी, यहाँ पे मुझे देन इस तरीके से यूज़ करना पड़ेगा, राइट। एंड uh, अब हम इसको यहाँ पे प्रिंट करवा सकते हैं। लेट्स से कि मैं यहाँ पे इसको लिख देता हूँ R E S P response, right. और अब मैं यहाँ पे कंसोल डॉट वॉर्न करवाता हूँ कि रिस्पॉन्स में मुझे क्या मिल रहा है। रिस्पॉन्स में जो अभी आपको डाटा मिला था ना जस्ट इस बारी, वो अगर आप अभी मेरे कंसोल में पड़ा होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा, आ, शायद वो गायब हो चुका है, बट वो एक्चुअली रीडेबल फॉर्म में नहीं था। अगर आपको ध्यान होगा आप देखोगे तो अभी के लिए आपको ये रीडेबल फॉर्म में दिख जाएगा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेट से बैटमैन, Bat at the rate man dot com और लेट से मैं इसका मोबाइल नंबर रखता हूँ ट्रिपल वन। जैसे मैं सेव करता हूँ अब आपको दिखता होगा यहाँ पे रिस्पॉन्स हमें तरीके से मिल गया। जो ऊपर वाला आपको कंसोल दिख रहा है वो यहाँ से आ रहा है, ये वाला, राइट। और अगर आप देखोगे अब बैटमैन में भी एंट्री हो गई है और ये हमारा सेवन्थ रिकॉर्ड भी आ गया है। सो, इस तरीके से आप और भी रिकॉर्ड्स एंटर कर सकते हो और ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपको पोस्ट वाली एपीआई सबमिट करनी आ गई ना तो आप ये समझ लो कि आप काफ़ी हद तक प्रोजेक्ट बना सकते हो, बिकॉज डेटाबेस से कनेक्ट करने के लिए हमें एपीआईज के साथ ही खेलना होता है, राइट। सो यही एक सबसे आप कह सकते हो मोस्ट पॉपुलर तरीका होता है पोस्ट मेथड। वैसे गेट मेथड भी यूज़ करते हैं और भी यूज़ करते हैं, बट पोस्ट मेथड लिखने के बाद आपको पता चल जाता है कि डाटा क्या गेट करना है, क्या सेंड करना है, कैसे आता है, कैसे जाता है, सब कुछ आपको ध्यान में आ जाता है, राइट। और अगर देखो अब हम बात करते हैं लास्ट वाले Interview Question की, जिसके अंदर मैंने आपको आपसे पूछा था पुट एंड पैच के अंदर डिफरेंस क्या होता है। देखो इसके बड़ी सारी डेफिनेशंस होती हैं, अलग अलग डेफिनेशंस होती हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि जो पुट होता है उसके अंदर हम बहुत सारे डाटा को सेंड करते हैं और पैच के अंदर जस्ट एक पर्टिकुलर चीज़ ही सेंड करते हैं जो हमें एक नई अटैच करनी होती है, जैसे कि पैच लगा देते हैं उस तरीके से, राइट। बट जो विकीपीडिया की डेफिनेशन है वो थोड़ा अलग कहती है। वो क्या कहती है, देखो पुट मेथड वो होता है जो हम डाटा को सेंड करते हैं रिक्वेस्ट के अंदर और उसको मॉडिफाई करने के लिए, बट पैच जो पैच मेथड होता है वो जस्ट इंस्ट्रक्शंस होती हैं डाटा को मॉडिफाई करने के लिए। यहाँ पे जो रिसोर्स है ना उसका मतलब होता है डाटा, जहाँ पे आप डेटाबेस के अंदर डाटा को अपडेट करना चाह रहे हो, राइट। रिसोर्स का मतलब ये है। तो बेसिकली पैच मेथड के अंदर कुछ इंस्ट्रक्शंस जाती हैं टू मॉडिफाई द डेटा, और जो नॉर्मल पुट मेथड होता है उसके अंदर हम पूरा का पूरा डाटा ही भेजते हैं, रिक्वेस्टेड रिसोर्स यानी कि रिक्वेस्टेड डाटा जाता है and replace the original version of resource, यानी कि जो ओरिजिनल डाटा होता है उसको रिप्लेस कर देगा। मान लो कि मैंने पहले अनिल भेजा था, अब मैंने अनिल की जगह पे uh, मेरा कुछ डाटा था, मेरा नाम था, मोबाइल नंबर था और ईमेल एड्रेस थी। जब मैंने पुट करूंगा तो ये सारी सारी इंफॉर्मेशन अपडेट हो जाएंगी, बट जो पैच होगी वो एक जस्ट इंस्ट्रक्शन देगी कि आपको ये चीज़ अपडेट करनी है, उसके अंदर एक्चुअल डाटा नहीं होगा, राइट। सो ऑलराइट, इस वीडियो के लिए एक क्वेश्चन है। जैसा कि हमने इस वीडियो में आपने देखा होगा कि हमने एक बॉडी सेंड करी है यहाँ पे, राइट, इस तरीके से। क्या हम ये बॉडी गेट मेथड के अंदर भी सेंड कर सकते हैं? और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसके बारे में पढ़ना आपको, जब आप पढ़ने बैठोगे ना शायद आपको बहुत टाइम तक मिले भी ना इसका आंसर। नेक्स्ट वाली वीडियो में इसका आंसर मैं दूंगा। So bye bye, take care.